जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है लूका की पुस्तक, उसका छठा अध्याय और उसका बाईसवां पद। वचन कहता है, धन्य हो तुम जब मनुष्य के पुत्र के कारण लोग तुमसे घृणा करें, तुम्हें बहिष्कृत करें, तुम्हारी अत्यंत निंदा करें और बुरा समझकर तुम्हारा नाम काट दें। धन्यवाद पिता परमेश्वर इस वचन के लिए। दोस्तों, अपने चेलों को आठ आशीर्वादित वचन समझाने के बाद यीशु मसीह ने अपने चेलों से कहा कि अगर तुम मेरे कारण निंदा पाते हो, अगर मेरे कारण तुम्हारा सताव होता है तो तुम धन्य हो। धन्य हो कि यीशु मसीह के द्वारा, यीशु मसीह की वजह से तुम्हें ताड़ना मिली, क्योंकि यही आशीष का कारण तुम्हारा है। तुम स्वर्ग के अधिकारी हो। दोस्तों, Bible हमें बताती है अगर मसीह के द्वारा हमारे जीवन में सताव आता है, कलह आता है, निंदा आती है लोगों की, तो स्वर्ग में हमारा प्रतिफल इतना बड़ा है, इतना बड़ा है कि हम उसको नाप नहीं सकते, हम उसको तोल नहीं सकते। परमेश्वर ने स्वर्ग में हमारे लिए इतना बड़ा सुख रखा है। वो परमेश्वर का सिंहासन, वो परमेश्वर की उपस्थिति, वो परमेश्वर के समक्ष नतमस्तक होकर उसे देखना, निहारना और उसके साथ अपने जीवन को बिताना, वो प्रतिफल इतना बड़ा है कि हम उसकी व्याख्या नहीं कर सकते, हम उसको किसी भी चीज से कंपेयर नहीं कर सकते, किसी भी चीज से उसकी हम, हम उपमा नहीं कर सकते। हालेलुया। इसीलिए रोमियो आठ अट्ठाईस में, आठ अठारह में Bible में लिखा हुआ है कि वो कहता है, क्योंकि मैं समझता हूं कि इस समय के दुख और कलेश उस महिमा के सामने जो हम पर प्रकट होने वाली है कुछ भी नहीं है। कितना अच्छा लिखा है पौलुस ने। वो कलेश कुछ भी नहीं है उसके सामने जो महिमा हमें मिलने वाली है। इसलिए मेरे दोस्तों, जब कड़वाहट, जब ताड़ना हमारे जीवन में आती है, समाज के द्वारा, हमारे रिश्तों के द्वारा, हमारे दोस्तों के द्वारा, हमारे अपनों के द्वारा, तो हमें दुखी नहीं होना है, हमें आनंदित होना है। कई बार हम लोग क्रोध से भर जाते हैं। आमतौर पर होता क्या है कि जब भी कोई हमारी बदनामी करता है, जो हमारी हमारी निंदा करता है, तो हमारे अंदर क्रोध आता है, हमारे अंदर कड़वाहट आती है। लेकिन यीशु नहीं चाहता है कि हमारे अंदर कड़वाहट रहे। यीशु मसीह नहीं चाहता है कि हमारे अंदर क्रोध रहे, क्योंकि यही क्रोध, यही कड़वाहट पाप को जन्म देता है, हमारे आनंद को हमसे छीन लेता है। देखिए, जो प्रभु में है, जो पूरी तरीके से परमेश्वर के चरणों में है, उसके अंदर पवित्र आत्मा है। और पवित्र आत्मा के एक फल में से आनंद एक ऐसा फल है जो उन्हीं में बना रहता है जो पवित्र आत्मा के साथ जीते हैं। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम उस आनंद को अपने अंदर से ना छीनें, उस आनंद को अपने अंदर से ना जाने दें, बल्कि परमेश्वर की उपस्थिति को महसूस करें और उस ताड़ना के लिए जो हम पर होने वाली है। क्योंकि जब यीशु मसीह को लोगों ने नहीं छोड़ा, जब यीशु मसीह जो कि पिता परमेश्वर के पुत्र थे, जो उसका प्रतिरूप था, उनको नहीं छोड़ा, उन्हें ताड़ना दी, उनके मुंह पे थूका, उन्हें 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 थप्पड़ मारे, उन्हें जलील किया। तो दोस्तों, हम उनके अनुयायी हैं, हम उनके चेले हैं, हम उनके बेटे हैं, हम उनकी संतान हैं। तो उस ताड़ना को हम अपने सीने से लगाएं, उस ताड़ना को हम अपना ताज समझें, उस ताड़ना को आशीष का कारण समझें जो हमारे जीवन में बहती है। इसलिए आइए धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर कि तूने हमें वो मन दिया। धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर कि तूने हमें चुना। और धन्यवाद देते हैं परमेश्वर कि तेरी राह, तेरा मार्ग, तेरा जीवन हमारे सामने है, वो गवाही हमारे सामने है, वो जीवन हमारे सामने है। जिस तरीके से तूने अपने जीवन को सहाय, अपने आप जीवन को गुजारा है, उसी जीवन को उसी तरीके से हम भी अपने जीवन को गुजारें और उस महिमा का मुकुट को पाएं जो अंतिम समय में, जो उद्धार के समय में परमेश्वर जो बादलों के पास तो हमें देने वाला है। धन्यवाद देते पिता परमेश्वर, तेरी उपस्थिति का आशीष, तेरी उपस्थिति का अनुभव, तेरी शक्ति हमारे सुनने वालों के साथ रहे। इस सुबह हम तेरा धन्यवाद देते हैं। प्रार्थना आपने सुनी। आमीन, आमीन, आमीन।